Friends today we'll talk about Route Mobile Limited. और route mobile limited जो है एक बहुत अच्छे लेवल पर है और आप देख सकते हैं कि इसने 52 वीक का लो बनाया है 1065 का, जो कि बना है ट्वेंटी थर्ड ऑफ मई को। उसके बाद ये थोड़ा stock जो है वापस ऊपर आने की कोशिश कर रहा है, although the trend is negative. Five year chart हमने लगाया हुआ है, तो ये यहाँ से लेकर के इसने अपवर्ड जर्नी स्टार्ट की थी। Let me put a horizontal, एक ट्रेंड लाइन लगा लेते हैं तो उससे अपने को क्लैरिटी आ जाएगी। ओके, ये देखिए यहाँ से अगर मैं इसको कंटिन्यू करूँ, ये देखिए ट्रेंड लाइन है, ये यहाँ तक ट्रेंड अप था, उसके बाद से ट्रेंड जो है डाउनवर्ड स्टार्ट हुआ है। तो डाउनवर्ड ट्रेंड में भी अपने को एक चीज़ ध्यान रखनी है, यहाँ से देखते हैं, ठीक है। चलिए ये देखिए, ये है डाउनवर्ड ट्रेंड में स्टार्ट हुआ है और एक हॉरिजॉन्टल लाइन प्लेस कर देता हूं तो उससे भी क्लैरिटी आ जाएगी। ये देखिए एक लाइन लगेगी इसके नीचे यहाँ और एक लाइन मुझे लगानी पड़ेगी ये ऊपर, ठीक है। तो ये दो लाइनें लगा देते हैं, इसमें बाद में लगा देता हूँ प्राइस लेवल। प्राइस लेवल से भी क्लैरिटी आ जाएगी। ये प्राइस लेवल है 1220 का, 1232, और उसके बाद एक प्राइस लेवल लगा देता हूँ मैं इसमें नीचे एक हज़ार छियासी, बारह सौ बत्तीस, ठीक है। ये दो लेवल हैं जिसके बीच में stock रोमिंग कर रहा है। अब हमें जो लेवल ध्यान रखना है वो ये इन दोनों में से कोई भी नहीं है, क्योंकि जो ओवरऑल तेजी बनेगी वो इस लेवल के ऊपर बनेगी और ये लेवल आ रहा है तेरह सौ का। तेरह सौ के ऊपर जब ये stock चलने लगेगा तब आप देखेंगे तो ये एक अपवर्ड पूरी जर्नी स्टार्ट होगी इसकी वापस। यहाँ से देखिए, यहाँ भी तेरह सौ के ऊपर गया तो हाई बनाया चौदह सौ सैंतीस का तीस मई को। उससे पहले ये तेरह सौ से ऊपर गया तो हाई बनाया सोलह सौ रुपये का। और ये वीकली होराइजन है, इसको अपन डेली में शिफ्ट कर लेते हैं तो और क्लैरिटी आएगी, ठीक है। ये आ गया डेली टाइम फ्रेम, ठीक है। वही लेवल आ रहा है डेली टाइम फ्रेम पे। अगर आप देखेंगे तो ये यहाँ से देखिए, यहाँ से एक हज़ार छियासी से लेके तेरह सौ के बीच में बहुत नॉइज़ है, तो तेरह सौ से ऊपर का ही लेवल अपने को ध्यान रखना है। उसके ऊपर जब भी ये stock जाएगा तो एक अच्छा खासा रनअप अपने को देखने को मिलेगा इस stock में, ठीक है। जैसे यहाँ आप देख पा रहे हैं, ये देखिए पंद्रह सौ पच्चीस तक गया था। लाइकवाइज यहाँ देखिए डेली टाइम फ्रेम पे अपन देखें तो ये बारह सौ सत्तासी और उसके अगले दिन देखिए चौदह सौ नौ, मतलब लगभग तेरह सौ के ऊपर जाने के बाद सौ और बल्कि इनफैक्ट और ऊपर गया था ये चौदह सौ इकतीस, चौदह सौ इक्यासी, चौदह सौ अट्ठारह का हाई बनाया था ये।
ठीक है, तो हम 100 110 पॉइंट का मूवमेंट तो एक्सपेक्ट कर ही सकते हैं 1300 के ऊपर इस stock में। और ऑफ कोर्स वो जो मूवमेंट आएगा वो एक दिन में या दो दिन में तो नहीं आएगा, हालाँकि पिछली बार तो ये एक ही दिन में आ गया था। और यहाँ भी देखिए आप, एक ही दिन में सेम डे है ना, सेम डे हुआ तो 100 पॉइंट का मूवमेंट हो गया, उसके बाद थोड़ा कंसोलिडेट किया। फिर भी अपन अपना होराइजन इस पे एक हफ्ते का रखते हैं, one week horizon, level to watch is 1300, 1300 sustain करना चाहिए minimum 30 minutes time frame candle. After that you will see the movement of minimum 100 to 110 points if our horizon is less than 1 week. अगर होराइजन ज़्यादा लंबा रखते हैं तो डेफिनेटली और अपवर्ड जर्नी देखने को मिलेगी, ठीक है। So this is our opinion and there is no recommendation friends, we are sharing purely for educational purpose, there is no recommendation at all from our side. Apart from that one more thing is there, अब देखेंगे stock की अर्निंग भी हमेशा सरप्राइज करती है। अब यहाँ देखेंगे, हालाँकि टेक्निकल्स में अभी जो है स्ट्रॉन्ग सेल दिखा रहा है, एनालिस्ट में बाय दिखा रहा है, तो हमारा भी ओपिनियन अभी यही है, वेट एंड वॉच, 1300 का लेवल सस्टेन होगा उसके ऊपर ही बात करेंगे, ठीक है। चलिए, थैंक you.